नमस्कार दोस्तों, मेरा channel education and basic information channel में आप सब लोग को हार्दिक स्वागत है। आज के मेरा वीडियो की टॉपिक है एक security guard पार्किंग में जब ड्यूटी करता है वो कौन सा कौन सा बातें ध्यान रखना होता है और पार्किंग एरिया में उसका ड्यूटी क्या होता है और उसने पार्किंग एरिया में उसको क्या क्या खास चीज़ के बारे में जानकारी हासिल होना या जानकारी होना ज़रूरी है, उसके ऊपर ये वीडियो है। आइए चलते हैं। सबसे पहले पॉइंट हम लिख के रखे हैं, तो हमें बोर्ड में पहले लिख के रखा है security guard parking duty information, यानी हम security guard, जो भी security guard किसी भी संस्था में, किसी भी प्राइमरी में, किसी भी रेस्टोरेंट बिल्डिंग में, जो भी पार्किंग एरिया में जो भी वो खास बात जो जानना जरूरी है security guard को, उसके ऊपर ये वीडियो है। तो सबसे पहले एक नंबर पॉइंट हमने लिख के रखा, हमने लिखे हैं total, total number of parking. एक नंबर पॉइंट में क्या है कि टोटल नंबर ऑफ पार्किंग। अब जहाँ पे जिस भी जगह, जहाँ भी फैक्ट्री, मॉल, होटल, रेस्टोरेंट, जहाँ पे भी आप ड्यूटी कर रहे हो एज ए security guard, आपको वहाँ पे पार्किंग में जब भी आपका ड्यूटी होगा उसमें आपको टोटल क्या है, पहला पॉइंट रखना आपको बहुत ज़रूरी है। उसमें क्या है, टोटल नंबर ऑफ पार्किंग, वहाँ पे कितना पार्किंग है। जैसे हर जगह क्या होता है, कोई बेसमेंट होता है उसमें होता है basement one, basement two, basement three, कोई कोई ग्राउंड लेवल में भी पार्किंग होता है। तो आपको कितना नंबर मतलब कितना पार्किंग है उसके जानकारी होना या करना आपको बहुत ज़रूरी है। दूसरे नंबर है type of parking, type of parking. और आपको नेक्स्ट दो नंबर में जानना बहुत ज़रूरी है कि टाइप ऑफ पार्किंग कितना तरफ के पार्किंग होता है। जैसे आप नया security guard में भर्ती हो गए हो, आप कोई आपकी नॉलेज नहीं है और आप एक्सपीरियंस बंदे, फिर भी आपको कि आपको पार्किंग में पहली बार आपको क्या ड्यूटी में लगा है, तो आपको ये वीडियो बिल्कुल आपको हेल्पफुल होगा। कम से कम मैं तो नहीं बता सकता हूँ हंड्रेड परसेंट आप इस वीडियो से मतलब सक्सेसफुल या जान जाओगे, लेकिन मेरे हिसाब से आप फोर्टी फिफ्टी परसेंट इसके इस वीडियो के ज़रिए आप जान जाओगे। तो क्या है टाइप ऑफ पार्किंग, अभी कितना टाइप की पार्किंग होता है आपको देखो, आपको लिख लेते हैं एक नंबर में रिजर्व, रिजर्व पार्किंग, दो नंबर में general parking, general general parking, और तीन नंबर में क्या है, फ्री पार्किंग, फ्री पार्किंग, ठीक है। अभी टाइप ऑफ पार्किंग के जो मतलब कितने प्रकार की पार्किंग होता है, तीन प्रकार के पार्किंग होता है। ये होता है रिजर्व पार्किंग है। रिजर्व पार्किंग में क्या होता है, कोई भी आप रेस्टोरेंट में, बिल्डिंग में आप ड्यूटी कर रहे हो, वहाँ की जो पार्किंग होता है वहाँ पे उस ओनर को, उस मतलब उस क्लाइंट को क्या है, एक पूरा अपने पार्किंग दिया जाता है। नहीं तो वो ओनर क्या करता है, वो खरीदा जाता है। उस पार्किंग का क्या है, उसी क्लाइंट का ही पार्किंग होगा, उसमें कोई दूसरा अनऑथराइज पर्सन उसमें पार्किंग नहीं कर सकता है। और दूसरा क्या है, जनरल पार्किंग। जनरल पार्किंग में क्या होता है, कहीं पे भी आपके बड़े-बड़े ऑफिस में, बड़े-बड़े सोसाइटी में क्या होता है, जनरल पार्किंग होता है। वो क्या होता है कि हाई लेवल जो स्टाफ होता है उसको क्या होता है, पार्किंग दिया जाता है, क्योंकि उस पार्किंग में जितना भी एम्प्लॉय होता है उसका पर्सनल गाड़ी दिया होता है, उसको गाड़ी को रखने के लिए एक जनरल पार्किंग बनाया जाता है। तो आपको क्या है कि ये क्या होता है कि उस पार्किंग के ज़रिए उस क्लाइंट को और उस एम्प्लॉय को क्या है, उस जनरल पार्किंग को पार्किंग करने दिया जाता है। और फ्री पार्किंग, कोई कोई मतलब क्या होता है कि सोसाइटी में, बिल्डिंग में, मॉल में क्या फ्री पार्किंग रखा जाता है। कोई भी विजिटर आ गया, कोई भी क्लाइंट आ गया, कोई वेंडर आ गया, ठीक है, उसके लिए क्या है, एक घंटा दो घंटा या कुछ ही टाइम के लिए पार्किंग रखने के लिए क्या करता है, वो फ्री पार्किंग देता है। अभी देखो आपको कोई भी पार्किंग हो उसमें क्या होता है, बाइक पार्क होता है, कार पार्क होता है, ठीक है, बड़े गाड़ी पार्क होता है। लेकिन आप टाइप ऑफ पार्किंग इसको याद रख लो और अपने रट लो, क्या है, पहला हो गया रिजर्व पार्किंग, जनरल पार्किंग और फ्री पार्किंग, ठीक है। अभी नेक्स्ट हम तीसरे नंबर में आते हैं। तीसरे नंबर में आते हैं parking, parking in out vehicle register. क्या है कि आपको जब आप security guard में जब पार्किंग में आप ड्यूटी करने जाओगे तो आपको एक रजिस्टर दिया जाएगा। वो एक मतलब लोकेशन में आपको जहाँ पे आपको क्या है, ज़्यादातर जो भी बेसमेंट का जो रैम्प होता है उसके पास ही क्या है उसका कैबिन होता है पार्किंग में, या उसके पास आपको एक ख़ास रजिस्टर दिया जाएगा जिसको बोलता है पार्किंग इन आउट रजिस्टर। आप भी कोई भी ओनर का गाड़ी हो या क्लाइंट का, वेंडर का, कोई भी विजिटर का गाड़ी हो, उसको क्या है उस रजिस्टर के द्वारा आप उस रजिस्टर में गाड़ी नंबर है, मतलब उसमें क्या करोगे आप ऐड करोगे, कितना टाइम में इन हुआ है, कितना टाइम में आउट हुआ है, उस रजिस्टर में आप सारे क्या करोगे डिटेल उसमें आपने क्या करोगे डिटेल भरोगे, ठीक है। अभी हम चौथे नंबर में आपको समझा देते हैं। चौथे नंबर में क्या है, any damage any damage vehicle check. क्या है कि एनी डैमेज व्हीकल चेक, आपको जब भी ये जब आप रजिस्टर में एंट्री करोगे, आप जब भी, भी कोई भी गाड़ी आपके पास आ गया, आप जिस लोकेशन में है, आप वो वहाँ पे क्या होगा, उसमें क्या है, उस गाड़ी को रोकने के बाद आप एंट्री करोगे, उसके बाद इन टाइम डालोगे, उसके बाद उस गाड़ी को आपको चारों तरफ से देखना है कि उस गाड़ी में कोई डैमेज तो नहीं है, कोई लाइट टूटा हो तो नहीं है, और किसी में सो मतलब गाड़ी में स्क्रैच तो नहीं आया है। तो क्योंकि इसको देखने से क्या होता है, बाद में कोई भी क्लाइंट आपको ये नहीं बोल सकता है मैं आपकी यहाँ पे पार्किंग होने के बाद ये मेरा डैमेज हुआ है, क्योंकि आप उसको पहले ही आपको देख लोगे तो आपको क्या होगा कि आपको श्योर हंड्रेड परसेंट श्योर होगा ये आप बाहर से ही इस गाड़ी को स्क्रैप या डैमेज करके लाए हैं। अभी हम नेक्स्ट क्या है कि हम नेक्स्ट बताते हैं पाँचवीं नंबर। ये बहुत आपको खास मतलब पार्किंग जब ड्यूटी करोगे ध्यान रखने वाली चीज़ है। उससे पहले मैं आपको एक विनम्र अनुरोध करता हूँ, आप मेरा वीडियो मतलब चैनल में आप नए हो तो प्लीज़ मेरा वीडियो सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। लेकिन आज की जो यूट्यूब के ज़माने में हर कोई सोचता है यार मैं क्यों सब्सक्राइब करूँ, कि मतलब हम सब्सक्राइब इसको क्यों करूँ। लेकिन आपको इस बात को जानकारी हैरान होगा कि कोई भी यूट्यूबर हो, कभी किसी भी काम के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत चाहिए होता है। जैसे आपको क्या है, यूट्यूब में जब भी आप काम करोगे तो आपको चार हज़ार घंटा पूरी करना होता है और आपको क्या है एक हज़ार सब्सक्राइबर मतलब आपको उस चैनल के अंदर आपको क्या लाना होता है। ये बहुत टफली होता है, कोई कोई पाँच साल दस साल या दो साल एक साल में ही हो जाते किसी का। लेकिन जो भी यूट्यूबर है वो पूरा मेहनत देता है, उसमें कुछ नया दिन रात वो सोचता है, अपने पढ़ाई करता है। और आपको लगता है कि मेरा ये वीडियो देख के आपको कुछ ज्ञान मिल रहा है या आप सोच रहे हो कि मतलब इस वीडियो के ज़रिए मेरा कुछ प्रॉफिट होता है, प्लीज़ आप नया व्यू हो तो व्यूअर्स हो तो प्लीज़ मेरा वीडियो आप सब्सक्राइब कर दीजिए। और हम और आपको मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ ये बात बोलने के लिए, क्योंकि आपका मैं समय व्यस्त कर रहा हूँ। और दूसरी बात क्या होता है कि कोई भी आजकल क्या होता है, आजकल कोई भी आदमी किसी भी चीज़ के लिए मतलब आसानी से मिला ना जाता है। आप security guard में जब भी ड्यूटी करोगे तो उसमें क्या होता है, आपको इंटरव्यू पास होना होता है, तभी आपको क्या होता है ड्यूटी मिलता है। इसी में भी कोई भी काम के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करना होता है। और मैं चाहता हूँ तो आप मेरे वीडियो के ज़रिए थोड़ा भी आपको नॉलेज या ज्ञान मिला, हेल्प हुआ हो तो मैं आपको बहुत बहुत शुक्रिया कहना चाहता हूँ। प्लीज़ मेरा वीडियो आप लाइक कीजिए और अपने चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि मैं भी कोई भी ऐसा कंटेंट बनाऊँ आपके वहाँ पे मोबाइल में चला जाएगा। और आपका पूर्ण अधिकार है, आप अपने मोबाइल से आप मेरा वीडियो देखें, एंटरटेनमेंट देखें या किसी और का वीडियो देखें, वो आपका पूरा अधिकार है। लेकिन मैं आपको इस बात को बोल के सॉरी कहना चाहता हूँ, मेरे को नहीं कहना चाहता है, सही है, फिर भी हम इस बात के लिए अभी हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। चलो पांचवी नंबर क्या है, पांचवी नंबर में बहुत क्या है आपको पार्किंग इक्विपमेंट, पार्किंग इक्विपमेंट क्या है कि पार्किंग इक्विपमेंट के बारे में भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है। क्या पहला नंबर में आपको लिख लेते हैं, पार्किंग में क्या होता है, यू वी एस एम, इसका मतलब होता है अंडर व्हीकल सर्च मिरर, ठीक है, M I double R O R mirror, ठीक है, अंडर व्हीकल सर्च मिरर। आप भी कभी भी आपका जहाँ पे भी आप बॉम्ब बैरियर लगाते हैं, ठीक है, अभी हम नेक्स्ट आपको जहाँ पे भी आप ड्यूटी कर रहे होगा उसमें क्या होता है, कोई कोई पार्किंग में, कोई कोई सोसाइटी में, कोई कोई इंडस्ट्रियल एरिया में क्या क्या है कि इसके ज़रिए अंडर व्हीकल सर्च मिरर के ज़रिए आपको क्या है कि उसको क्या करना पड़ता है, उस गाड़ी को आपको चार्ज करना पड़ता है। कोई ऐसा विस्फोटक सामान तो नहीं आया है, कोई धातु तो नहीं आया है, तो उसको क्या है कि अपने पूरा मॉल को सेफ्टी के लिए, सोसाइटी को सेफ्टी के लिए जो पार्किंग में ड्यूटी तैनात होता है security guard या सिक्योरिटी सुरक्षाकर्मी को ये मतलब इक्विपमेंट दिया जाता है। और क्या है कि दो नंबर में है boom barrier, boom barrier, boom barrier के ज़रिए आप क्या है कि गाड़ी को कहीं पे भी आप जैसे बेसमेंट से रैंप से आ रहा है तो आपको उस बेम बूम बैरियर को क्या है लगाने से ये प्रॉफिट होता है, वो गाड़ी कभी आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो उसको आप जो भी आपका इंस्ट्रक्शन दिया जाता है, जैसे उसको चेक करना, इन टाइम आउट टाइम पूछ मतलब रजिस्टर में एंट्री करना, वो कहाँ जाएगा, किस क्लाइंट से मिलने, कहाँ से आए, ये सब सारे चीज़ इंक्वायरी करने में क्या बूम बैरियर बहुत ज़्यादा हेल्प होता है। मैं ऐसे तो आपको सिक्योरिटी जो इक्विपमेंट है दो साल लिखेंगे, इसके ऊपर एक मैं डिटेल वीडियो बना देंगे, कुछ दिन बाद आपको आ जाएगा, प्लीज़ आप उसको देख लीजिए। अभी क्या है बूम बैरियर, ठीक है। उसके बाद safety, safety, safety cone, safety traffic cone, इसके ज़रिए क्या है सेफ्टी ट्रैफिक कोन, इसके ज़रिए क्या है कि उस जगह को आप जब भी, भी ड्यूटी करोगे, जो गाड़ी होता है क्या उसमें क्या है कि किसी का पार्किंग होगा तो उसको रिजर्व पार्किंग है नहीं लगाने के लिए, ये जो सेफ्टी कोन है आप उसमें सेफ्टी कोन लगा के उस जगह को सुरक्षित कर सकते हो, किसी पर्सनल के लिए आदमी के लिए उसको वो कर सकते हो सेफ्टी कोन। और एक होता है traffic, traffic safety, traffic safety baton light. क्या क्या ये security guard का इक्विपमेंट में आता है, ये security guard को दिया जाता है कि इसके ज़रिए आप एक मतलब बैटन होता है, एक आपको डंडा सा होता है, उसमें क्या लाइट जलता है। आप कोई भी गाड़ी को किसी भी रात के समय क्या किसी भी बेसमेंट में क्या होता है, उस गाड़ी को मतलब किसी भी चीज़ के लिए इन्फॉर्म देना हो, उसको रुकवाना है, जाना है उसको मतलब इधर आने के लिए क्या है, ये ट्रैफिक सेफ्टी बैटन लाइट के ज़रिए आपको उसको क्या करना है, आपको इंडिकेशन आप दे सकते हो। अब अभी पाँच नंबर हो गया, अभी हम चौथे नंबर पे लिखते हैं, चौथे नंबर में लिखते हैं पार्किंग स्टिकर। पार्किंग स्टिकर, ये हम चलते हैं पार्किंग स्टिकर। तो पार्किंग स्टिकर के ज़रिए कोई भी मतलब रेसिडेंटल बिल्डिंग में या सोसाइटी में ये होता है कि वो हमेशा के लिए उसमें क्या है, रहता है, उसको हमेशा आना जाना रहता है। तो इसीलिए उसको जो भी मेंटेनेंस में उसमें जो भी देखभाल करता है उस टीम ने वो मतलब ऑफिस के द्वारा एक पार्किंग स्टिकर हर जगह इशू करा जाता है, ताकि वो गाड़ी स्टिकर देखते ही पता लग जाए ये हमारे मतलब इसी सोसाइटी का क्लाइंट का क्या है कि गाड़ी है, ठीक है। उसके बाद हम सातवें नंबर में चलते हैं, सातवें नंबर में चलते हैं basement not allowed any big vehicle. ये क्या है कि basement not allowed any big vehicle. आपको मैक्सिमम क्या होता है कि पार्किंग बेसमेंट में ही होता है, 80-90% बेसमेंट में होता है। वहाँ पे क्या है कि आपको मतलब एक बेसमेंट सात फुट से दस फुट का होता है, तो बड़े-बड़े ट्रक या किसी भी चीज़ को मतलब जब सोसाइटी में किसी काम के लिए या किसी लोडिंग अनलोडिंग के लिए आते हैं, वो बेसमेंट में कभी अलाउ नहीं करना होता है, क्योंकि उसका मेन रीज़न होता है बेसमेंट में स्प्रिंकलर लाइन, पाइप लाइन बहुत सारे होते हैं, वो कभी टूट जाए या डैमेज हो जाए, इसके लिए क्या है कि बेसमेंट में आपको कभी बिग व्हीकल अलाउ नहीं करना है, ठीक है। फिर आ-, आठवीं नंबर में, आठवीं नंबर में क्या है कि wrong runway Wrong runway not allowed parking. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है रॉन्ग रनवे नॉट अलाउड, मतलब आपको कहीं पे भी आप पार्किंग में जो भी रनवे होता है, जहाँ पे आने जाने का रास्ता होता है, वहाँ पे किसी ने भी मतलब कभी भी उस रनवे में रन जो रनवे होता है उसमें कोई पार्क ना करे गाड़ी और वो उल्टा सीधा गाड़ी ना करे, उसके लिए वो आपको जो भी पार्किंग में ड्यूटी दे रहे होते हैं ना, तो उसको देखने के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और नौ नंबर में क्या है कि पेट्रोलिंग, पेट्रोलिंग आप, आप क्या है कि उस बेसमेंट में जहाँ पे भी आप ड्यूटी कर रहे हो पार्किंग में, आपको पेट्रोलिंग करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी होनर गाड़ी पार्क करा दिया तो उसका लाइट जल रहा है, गेट खुला हुआ है, उसमें कोई धुआं आ रहा है, ठीक है, कोई पार्किंग में आके कोई गेम खेल रहा है, आपको कोई किसी ने सामान रख के चला गया है, तो इसको मतलब आपको पूरे पार्किंग को सेव करने के लिए कोई भी आप गलत एक्टिविटी देखो सीनियर की तरह उसको बता के, उसको समझा के उस मतलब कि कंडीशन को हैंडल करना होता है। आपको पेट्रोलिंग देना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। अभी दस नंबर में क्या है कि any leakage, any leakage check and electrical equipment check. इसमें क्या है कि पता है आपको, जैसे आपके बेसमेंट में फायर लाइन होता है, प्लम्बरिंग लाइन होता है, बहुत सारे लाइन होता है, ठीक है। उसमें कोई कोई प्लांट रूम होता है बेसमेंट में, जहाँ जहाँ पार्किंग होता है वहाँ पे फैन रूम होता है। तो आपको कहीं से भी आपको कोई वाटर लीकेज का देखे या कोई फैन रूम से कुछ गलत एक्टिविटी देखे, फायर, फायर हो गया हो या धुआँ हो गया हो, कोई गलत मतलब आपको स्माइल आ रहे हो, तो उसको क्या है कि आप उसको ख्याल रखना होता है। और कोई गाड़ी में कोई आसपास, गाड़ी के आसपास कोई स्मोक तो नहीं कर रहा है, स्मोकिंग तो नहीं कर रहा है, ये सब आपको ख्याल रखना होता है। और आप आज के लिए इतना ही है। और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरा वीडियो आप सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।